Ek Aisi Cheez है जो लेजीनेस का बीटर है, मतलब लेजीनेस को बीट करने वाली चीज है, लेजीनेस को डिफीट करने वाली चीज है, आउटराइट डिफीट करने वाली चीज है। मैं आपको एक मिसाल दूंगा, देखते हैं आप में से कौन वो पॉइंट कैच करता है। एक शख्स नमाज नहीं पढ़ रहा है जमात से, उसके दिल में मोटिवेशन आता है कि मैं नमाज पढ़ने जाऊं, जमात से नमाज पढ़ूं। You get more reward, 27 times more reward. Brotherhood establish होता है, कंधे से कंधा किसी से मिला के खड़े हो रहे हो तो वो हाई एंड लो, ऊंच नीच खत्म हो रही है, सोसाइटी मिल रही है, बहुत सारे उसके बेनिफिट्स हैं। तो अब वो जब सोचता है कि मैं जाऊं, तो जो फर्स्ट डे जाता है ना, बहुत स्ट्रगल करना पड़ता है उसको। सुबह का वक्त है, हो सकता है दिसंबर का महीना है, ठंडी का सीजन है, लेकिन सोचा हूं मैं जाऊंगा। अब वो जा रहा है, he really has to struggle कि अस्सलातु खैरुम मिनन नौम, सुन रहा है कि नमाज नींद से बेहतर है, तो let me get out. उठा, फर्स्ट दिन गया ना, बहुत स्ट्रगल किया। सेकेंड डे स्ट्रगल किया, पहले दिन से थोड़ा सा कम। थर्ड डे स्ट्रगल किया, फर्स्ट दो दिन से और कम। बाय the time वो 21st day पहुंचता है, 21 दिन तकरीबन, एक्सपेरिमेंट्स में ही आया है कि एक हैबिट फॉर्म होने में 21 डेज नॉर्मली लगते हैं। 21 डेज तक जब वो पहुंचा है, ये एक्सपेरिमेंटल डेटा है, कोई डिफर कर सकता है, तब वो जब नॉर्मली पहुंच रहा है, अब वो चीज जो करना फर्स्ट डे उसको जितना स्ट्रगल करना पड़ा था, जितना अपने आप को मारना पड़ा था, बाय the time वो 21st day पहुंचा है, अब वो आसानी से उठ के जा रहा है। ठीक है, पॉइंट क्या है इसमें? एक पॉइंट है, आप में से कौन बता सकता है?
Consistency.
Consistency, okay, और बताइए। थिंक मोर, ओके, और बताइए।
Determination.
हाँ,
First time more difficult.
Okay, और बताइए।
Determination.
कौन सी वो चीज है जो लेजीनेस बीटर है, लेजीनेस को सॉलिड बीट करने वाली? कौन सी वो चीज है जो उसके पास वहां पे आ गई थी 21st day?
Result.
Intention, result, और बताइए। स्ट्रगल, और बताइए। हाँ, डिटर्मिनेशन, और बताइए। मोटिवेशन, और बताइए। हाँ, हैबिट। हैबिट, यहां पे हैबिट नहीं थी, बहुत स्ट्रगल करना पड़ा। यहां पे इसके पास एक चीज है, ये चीज उसकी हैबिट बनी है, आदत बनी है। अब उसको उतना जंग नहीं लड़ना पड़ा, अब उसकी सुस्ती को ओवरकम करना उसके लिए बहुत आसान हो गया। इससे क्या पता चलता है, एक चीज है जो सुस्ती को बीट करती है एनी टाइम, और वो है आदत। बोलते हैं ना, इंसान तो आदत का गुलाम होता है। हाँ, तो अच्छी आदत का गुलाम होना कोई गलत बात है। अच्छी आदतें हो इंसान के पास तो वो आदतें उसे काम आएगी, गुड हैबिट्स। तो आप जब कोई चीज कर रहे हैं फर्स्ट डे, इंपॉर्टेंस देख रहे हैं आप, कंप्लीशन तक पहुंच रहे हैं। तो फोर्थ पॉइंट हमारा ये है, मेक it your habit. वो चीज को अपनी आदत बनाएं। मिसाल के तौर पर आपकी आदत है कि मैं मॉर्निंग में बैठता हूं, बुक खोलता हूं और पढ़ता हूं। First day struggle, first day struggle, second day उससे कम कम कम, थर्ड डे और कम, 21st day तक अब आपकी हैबिट बनी है। अब 21वें दिन जब आप उठ रहे हैं और आ रहे हैं तो क्या होगा मालूम है आपको? अब आपकी सुस्ती जो फर्स्ट दिन आपके साथ लड़ रही थी, जिहादुन नफ्स कहते हैं, you have to struggle against your soul, अपने नफ्स के खिलाफ जिहाद करना पड़ा, स्ट्रगल करना पड़ा, बस बाहर निकलूं मैं। अब 21st day बहुत आसानी से आप आके बैठ गए और आकर के पढ़ाई करना शुरू की। लेकिन पता है आपको, ये हैबिट जो है ना, इसको वैल्यू करना होता है, इसको वेस्ट नहीं करना होता है। हैबिट का क्या प्रॉब्लम है आपको मालूम है? हैबिट जाने में भी टाइम नहीं लगता है। एक हैबिट दूसरी हैबिट से सब्स्टिट्यूट होने में भी टाइम नहीं लगता है। सुस्ती की भी हैबिट होती है, सिर्फ एक्टिविटी की हैबिट नहीं होती है। ये हमारे डिपार्टमेंट वाली चीज नहीं है, ये कोई भी डिपार्टमेंट में जा सकती है। हाँ, सुस्ती का डिपार्टमेंट भी इसको खींच के ले सकता है। तो फिर क्या हुआ, 21st day आपकी तबीयत थोड़ी सी खराब है, you not feeling well. हाँ, अब आपके दिल में आ रहा है अभी आज थोड़ा सा ब्रेक ले लेता हूं, ओके। फिर सेकेंड डे क्या हुआ उसके बाद, अब आज भी थोड़ा सा और ब्रेक ले लेता हूं। हाँ, अब हो गए वहां दूसरी हैबिट स्टार्ट हो गई है। अब हैबिट हो रही है जो वो हैबिट को बीट करने वाली हैबिट है। अब वो जो आपके पास आ गया था गोल्डन गूज, जो अंडे दे रहा था रोज, अब वो गोल्डन गूज जा रहा है हाथ से। हाँ, तो क्या है मामला, वो हैबिट अभी चेंज हो रही है, अब दूसरी हैबिट आ रही है। तो समझदार इंसान वो होता है जो अपनी हैबिट को, जो अच्छी आदत है, उसको जाने नहीं देता हाथ से, उसको हाथ से जाने नहीं देता। तो क्या होगा कि तबीयत थोड़ी सी खराब है, लेकिन I will not lose my habit, मैं अपनी आदत को नहीं छोड़ना चाहता। अच्छा, आदत ये बताइए, आदत डेली वाली होती है या उसका कोई और फ्रीक्वेंसी भी हो सकती है? डेली होना जरूरी है आदत? हाँ, आदत वीकली भी हो सकती है कि मैं हर सैटरडे मॉर्निंग ये करता हूं, हर फ्राइडे इवनिंग ये करता हूं, हर संडे मैं ये करता हूं। हैबिट वीकली हो सकती है, हैबिट मंथली हो सकती है, हैबिट ट्वाइस अ डे वाली हो सकती है। हैबिट है वो आदत है, वो आदत को नहीं छोड़ना चाहिए। आदत जो है उसको मेंटेन रखना चाहिए। आपके पास गोल्डन गूज है, वो आपको गोल्डन अंडे रोज दे सकता है, लेकिन उसका ख्याल रखना पड़ेगा। उसको जाने दिए ना तो चले जाएगा, कोई भी पड़ोसी ले लेगा। तो ये बहुत जरूरी चीज है कि प्रेशियस चीजों को वैल्यू करना। हैबिट एक बहुत प्रेशियस चीज है, उसको अगर कभी कभार स्ट्रगल करने करके भी रिटेन करना पड़े ना तो करना चाहिए।
और कभी एज एन एक्सेप्शन छूट गया आपकी हैबिट का जो है, मान लो आपकी हैबिट है 6 डेज अ वीक की हैबिट है, 7 डेज नहीं है, ये भी हैबिट हो सकती है कि मैं 6 दिन ये करता हूँ, 7वें दिन ब्रेक लेता हूँ, फिर 6 दिन ये करता हूँ, फिर 7वें दिन ब्रेक लेता हूँ, फिर 6 दिन ये करता हूँ, 7वें दिन ब्रेक लेता हूँ। गुड, अच्छी है, चलेगी। मैं ट्वाइस अ वीक ये करता हूँ, थ्राइस अ वीक ये करता हूँ, गुड, चलेगा, नो प्रॉब्लम। लेकिन जो भी उसकी ट्यूनिंग है वो मेंटेन रखिए, उसको जाने मत दीजिए ताकि आपकी वो चीज छूटे नहीं। और ये चीज आपका लेजीनेस को बहुत जोरदार बीटिंग देती है, बहुत जोरदार बीट करने वाली चीज है। ओके, ये हो गया हमारे फोर्थ पॉइंट।
अल्लाह के दीन की दावत और लोगों तक पहुंचाने के लिए इस वीडियो को ज़रूर लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब करें। आपके इस चैनल को और बेहतर बनाने के लिए आपका साथ ज़रूरी है। iPlus TV, बेहतर जिंदगी के लिए। अपने केबल या DTH operator से iPlus TV आज ही डिमांड करें। iPlus TV free to air और इंडियन रजिस्टर्ड चैनल है।